हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में Physical education से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आगामी tgt के एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। तो शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, ओलंपिक में प्रथम महिला पदक विजेता कौन थी, ये आपको बताना है। हेलेन जैक्सन थी, चार्लेट कूपर थी, अग्नेस मॉर्टोन थी या फिर लुइस मार्टिन थी। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर आपको अटेम्प्ट करना है कि इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा सही हो जाएगा। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर वन जो सही आंसर से रिलेट करता है यहां पे आपका कौन सा हो जाएगा, चार्लेट कूपर से रिलेट करता है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पर, ओलंपिक खेलों के प्रारंभ होने से पूर्व किस स्थान से ओलंपिक ज्वाला को प्रज्वलित किया जाता है? कौन से स्थान से ओलंपिक ज्वाला को प्रज्वलित किया जाता है? ज्यूस देवता का मंदिर, डायना का मंदिर, हेरा का मंदिर या फिर अपोलो का मंदिर? बताइएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का जो राइट आंसर हो जाता है कौन सा आंसर होगा। बिल्कुल सही आंसर आपको अटेम्प्ट करके बता देना है कि इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा। जल्दी देखिएगा, ए ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन होगा या फिर सी ऑप्शन या फिर डी ऑप्शन से रिलेट कर जाता है। क्वेश्चन नंबर है आपका सेकंड, बोलिए जल्दी से देखिएगा इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा कौन सा हो जाएगा। सेकंड नंबर का जो आंसर बहुत से स्टूडेंट्स का राइट होगा सी ऑप्शन, हेरा का मंदिर से रिलेट करता है, सी उत्तर राइट आंसर है। नेक्स्ट मंदिर पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, सॉरी, आधुनिक ओलंपिक खेलों में भारत के किस खिलाड़ी ने पहला व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीता है? पहला व्यक्तिगत स्वर्ण पदक की अगर बात की जाए कौन जीता है? सुशील कुमार, अभिनव बिंद्रा, केजी जाधव या फिर राज्यवर्धन सिंह राठौर। थर्ड नंबर जो है आपका किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? अभिनव बिंद्रा से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। प्रथम ओलंपिक खेलों का आयोजन कब हुआ? जो प्रथम ओलंपिक खेल है इनका आयोजन कब हुआ?
825 ईसा पूर्व में हुआ था, 324 ईसा पूर्व में हुआ था, 280 ईस्वी या फिर 776 ईसा पूर्व। Question number fourth, right answer यहां पे किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? बिल्कुल डी ऑप्शन अगर आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं तो क्या सही हो जाएगा? देखिएगा राइट आंसर है डी ऑप्शन ही आपका करेक्ट आंसर है। जो भी अभ्यर्थी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं यूपी tgt से रिलेटेड, Physical education से रिलेटेड, nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट कर सकते हैं और इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज का। अब जो क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे टॉपिक के अकॉर्डिंग क्विज, नई क्विज, पुरानी क्विज दोनों चलेंगी और साथ साथ में बीच बीच में प्रैक्टिस सेट्स भी अवेलेबल किए जाएंगे क्योंकि अब सर का स्वास्थ्य भी सही हो चुका है। तो जिस तरीके से क्वेश्चंस मिल रहे थे उस तरीके से आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से तैयारी करवाई जाएगी। और एलटी ग्रेड के लिए जो भी अभ्यर्थी अभी से तैयारी करना चाहते हैं जीएस प्लस Physical education के लिए, वो भी अलग से पेड ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो। पूरे साल का एक पैकेज है, उसके तहत आप लोग जुड़कर अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। UP tgt five hundred rupees nine six two one eight one nine two zero nine पर फाइव नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। किसने लगातार दो ओलंपिक खेलों में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता? किसने जीता है? माइकल जॉनसन ने जीता है, कार्ल लुइस ने जीता है, एल्विन हैरिसन या फिर Gregory Horton. Most important question है, ये जीता है माइकल जॉनसन ने, ए ऑप्शन से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर छह नंबर का क्वेश्चन है, विश्व में कौन सा पहला शहर है जिसका ग्रीष्मकालीन एवं शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ? सियोल में इसका आयोजन हुआ, टोक्यो, बीजिंग, अटलांटा। जो भी अभ्यर्थी पेड ग्रुप से जुड़ेंगे, जो नए स्टूडेंट्स होंगे, nine six two one eight one nine two zero nine पर, इसी नंबर पर आप लोग डायरेक्ट पेमेंट करके आप लोग तुरंत जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको डेली का डेली मॉक टेस्ट, क्विज या एग्जाम पैटर्न पर आदि जो भी प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किया था वो प्रोवाइड किया था। और अब आपको जो है एग्जाम के स्तर के अकॉर्डिंग, टॉपिक के अकॉर्डिंग भी टेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा। दो सीरीजें चलेंगी, एक तो मिक्सअप चलेगा और बीच-बीच में आपको टॉपिक के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन कंप्लीट किए जाएंगे और प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज आपका यूपी tgt का चार्ज है। जो भी अभ्यर्थी ज्वाइन होना चाहते हैं ज्वाइन हो सकते हैं और तैयारी को बहुत बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि यही आपके लिए चांस है जो कि गोल्डन चांस आपके लिए है, जिसमें आप बेहतर स्कोर करके अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत अगली भर्ती होगी जिसमें बहुत सा बदलाव आपको देखने के लिए मिलेगा और वो भर्ती कब होगी उसका अभी कोई निर्धारण नहीं है। इस समय जो भर्ती है इसकी आपको बेहतरीन तैयारी करनी है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर आप लोग अटेम्प्ट किए हैं सी ऑप्शन जो भी अभ्यर्थी अटेम्प्ट किए हैं तो उन अभ्यर्थियों का राइट आंसर होगा बीजिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। किस ग्रीक देवता के सम्मान में प्राचीन ओलंपिक खेलों का आयोजन होता था? तो ये बताइए, अपोलो, हेरा, पोसिडन या फिर जीएस। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर आपकी स्क्रीन पर होना चाहिए, बिल्कुल सही। सही आंसर जितने भी अभ्यर्थी डी ऑप्शन अटेम्प्ट किए हैं डी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। प्राचीन ओलंपिक खेलों में शामिल पेनक्रेशन स्पर्धा किन खेलों का संयुक्त रूप था? कौन से खेलों का यह संयुक्त रूप था? जूडो तथा मुक्केबाजी, दौड़ तथा तैराकी, मुक्केबाजी तथा कुश्ती या फिर जूडो व शतरंज। बोलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर देखते हैं यहां पे क्या होगा। ए ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन होगा, सी ऑप्शन होगा या फिर आपका डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। अब जो भी क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, मुक्केबाजी तथा कुश्ती से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, नाइन्थ नंबर है, आधुनिक ओलंपिक खेलों में पहली बार इलेक्ट्रॉनिक समय उपकरण का उपयोग किस ओलंपिक में किया गया था? कौन से ओलंपिक में इसका उपयोग किया गया था? 1912 स्टॉकहोम, 1916 ओलंपिक, 1928 एम्स्टर्डम या फिर डी ऑप्शन है 1924 पेरिस। बोलिए इसका आंसर किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? ए ऑप्शन हो जाएगा क्या? 1912 स्टॉकहोम से रिलेट करेगा। ए ऑप्शन राइट आंसर है। पेमेंट करने के बाद आप लोग को 10,000 प्लस क्वेश्चंस की पीडीएफ भी अवेलेबल की जाती है और आप लोग उन क्वेश्चंस को, आप पीडीएफ को ओपन करके क्वेश्चंस को एक बार अवश्य रिपीट कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही सेलेक्टिव क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। जो भी टेस्ट आपको दिया जाता है उसको भी आप डेली का डेली पढ़ते रहिएगा, क्योंकि एग्जाम तक आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी कंप्लीट करनी है। क्वेश्चन नंबर टेन, आधुनिक ओलंपिक खेलों में मैराथन दौड़ की मानक दूरी किस वर्ष प्रथम बार निर्धारित की गई थी? कौन से वर्ष ये पहली बार निर्धारित की गई थी? 1900 पेरिस, 1908 लंदन, 1924 पेरिस या फिर 1936 बर्लिन। क्वेश्चन नंबर टेंथ में आपका आंसर कौन सा होगा? जितनी ज्यादा आप मेहनत करेंगे उतने अच्छे मार्क्स आप एग्जाम में गेन करेंगे, क्योंकि सफलता ही आपके सभी दुखों का निवारण करती है। जब तक आप सफल नहीं होते तब तक क्या आप डिस्टर्ब रहते हो, जिस दिन सफल हो जाते हैं आपको एक सही रास्ता दिख जाता है और उसी तरीके से आप लोग को मेहनत करने की सफलता प्राप्त कर सकें। बी ऑप्शन 1908 लंदन से रिलेट करेगा, बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, कौन से ओलंपिक खेलों को प्रथम बार टेलीविजन पर प्रसारित किया गया। कौन सा ओलंपिक है, किस हो, किसकी बात की जा रही? 1928 एम्स्टर्डम की बात की जा रही है क्या, 1932 लॉस एंजल्स या फिर 1936 बर्लिन या फिर 1948 लंदन? बताइए। 11 टोटल 50 क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। 50 में आप लोग देखिएगा एग्जैक्टली कितने क्वेश्चन राइट होते हैं। 1936 बर्लिन से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक ध्वज के छल्लों का सही क्रम आपको बता देना है कि सही क्रम क्या होगा इसका। ऑप्शन देख लीजिएगा आप लोग, इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा। इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, यूपी tgt में खास करके पूछे जाते हैं, और एमपी के लिए जो भी अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप किए हुए तैयारी कर रहे हैं वो लोग भी क्वेश्चंस को देखते रहेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस का लेवल आपको एग्जाम के स्तर का प्रोवाइड किया जाता है। बताइए, नीला, पीला, काला, हरा, लाल से रिलेट करेगा, सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। यूपी एलटी ग्रेड की भी तैयारी आप लोग की शुरू की जा रही है। यूपी एलटी ग्रेड जीएस से रिलेटेड क्वेश्चंस का आपको जो बेहतरीन क्वेश्चन है उनकी सीरीज शुरू कर दी जाएगी, और साथ में धीरे धीरे जो एलटी ग्रेड के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं नए बैच से जुड़ सकते हैं। एलटी ग्रेड का 20 मार्च से नया बैच शुरू होगा। जो भी अभ्यर्थी ज्वाइन होना चाहते हैं पेपर वन पेपर टू दोनों से रिलेटेड तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि पेपर वन का सिलेबस ब्रॉड होता है। अभी DSSSB या फिर KVS के लिए जो भी अभ्यर्थी जुड़े थे एक दो महीने में उसकी तैयारी नहीं हो सकती। कम से कम आपको सामान्य अध्ययन के लिए छह महीने का टाइम होना चाहिए, तब जाके आपको उसमें एक से दो परसेंट तैयारी आपकी कंप्लीट हो पाती है। अगर आप सीरियसली पढ़ते हैं तब जाके 20 से 30 परसेंट सिलेबस आप कवर कर पाते हैं। तो इसलिए मेहनत आपको करनी है। एलटी ग्रेड के लिए भी आपका बैच शुरू किया जा रहा है। थर्टींथ नंबर है, ओलंपिक आदर्श वाक्य में अल्टियस से तात्पर्य क्या है? देखिए, ऊंचा, तेज, शक्तिशाली या फिर ताकतवर। Thirteen number question number thirteen A option से रिलेट कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। मॉडर्न पेंटाथलन को बैरेन पियरे पियरे डी कुबर्टी द्वारा किस वर्ष शामिल किया गया? इसको कौन से वर्ष शामिल किया गया था? 1908 लंदन, 1912 स्टॉकहोम, 1920 एंटवर्प, 1924 पेरिस। बोलिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ आंसर आपका कौन सा है यहां पे? 1912 स्टॉकहोम से रिलेट करता है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, ट्रायथलन में कौन सी स्पर्धा शामिल नहीं होती? इसमें कौन सी स्पर्धा शामिल नहीं होती है? कुश्ती शामिल नहीं होती है, तैराकी, दौड़ या फिर साइकिलिंग। ट्रायथलन की बात की जा रही है, इसमें कौन सी स्पर्धा शामिल नहीं होगी?
तो इसमें अगर बात की जाए तो ये कुश्ती इसमें शामिल नहीं होती है। आपका ए ऑप्शन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 16 नंबर का क्वेश्चन है, खेलों में विश्व का सर्वोत्तम पुरस्कार निम्न में से कौन सा है? इसमें विश्व का सर्वोत्तम पुरस्कार कौन सा है? अर्जुन पुरस्कार है, ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार है, पद्मश्री ही या फिर जेसी ओवेंस पुरस्कार है। क्वेश्चन नंबर 16 में देखिएगा यहां पे कौन सा पुरस्कार होगा? ओलंपिक पुरस्कार से रिलेट कर रहे हैं क्या आंसर? बिल्कुल आपका ओलंपिक ऑर्डर से रिलेट कर जाएगा, बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीता अंबानी को अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति के किस अधिवेशन में भारत की प्रथम महिला सदस्य के रूप में चुना गया? क्वेश्चन नंबर 17। और इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं physical education by pankaj sir. जो भी वीडियो, जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं Physical education से रिलेटेड, वह आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां से आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। मैराथन वीडियो भी मिल जाएगी, प्रैक्टिस सेट्स भी आपको मिल जाएंगे और साथ में जो टॉप 20 टॉप 30 क्वेश्चंस की सीरीज है वो भी वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और उन क्वेश्चंस का अगर आप रिवीजन करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट अवश्य मिलता है। 400 प्लस वीडियोस आपको मिलेंगी जो कि आपके सिलेबस को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट करती हैं। और अगर आप डेली रिवीजन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप अगर प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं तो उसमें आपको मार्क्स भी अच्छे गेन होते होंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं कौन सा हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी ऑप्शन होगा क्या? 129 C is the right answer. Next question पे मूव करते हैं। प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कहां किया गया? प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेलों की बात की जाए तो इसका आयोजन कहां किया गया? पैन हेलेनिक स्टेडियम में किया गया, पैन एथनिक स्टेडियम में किया गया, इरविन एम्फीथिएटर या फिर कोलोसियम। क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर यहां पे आपको अटेम्प्ट करना है, किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेलों की बात की जा रही है तो पैन एथनिक स्टेडियम में हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा बी, उत्तर correct answer. Next question most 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 important question है, हेनरी डिडॉन ने ओलंपिक मोटो का निर्माण कब किया है? आंसर आपको अटेम्प्ट करना है जल्दी से, 1896, 1891, 1904 या फिर 1920। बताइए हेनरी डिडॉन ने ओलंपिक मोटो का निर्माण कब किया? तो इन्होंने जो निर्माण किया था ये किया था, आपका आंसर कौन सा का? ए बी सी डी। जल्दी से बता दीजिएगा आपका एग्जैक्टली राइट आंसर कौन सा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक मोटो का प्रतिपादन किस ओलंपिक खेलों में किया गया? इसका जो प्रतिपादन किया गया था कौन से ओलंपिक खेलों में किया गया था? 1912 स्टॉकहोम, 1920 एंटवर्प, 1924 पेरिस या फिर 1928 एम्स्टर्डम।
बताइए। क्वेश्चन नंबर 20 ये हो जाएगा 1924 पेरिस, यानी कि C option right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक ध्वज का निर्माण किसने किया? जो ओलंपिक ध्वज है इसका निर्माण किसने किया था? कोस्तेंतिनोस जप्पास ने किया था, पियरे डी कुबर्टिन ने किया था, जॉर्ज अवरोफ ने किया था, दिमेत्रियस विकेलस ने किया था। क्वेश्चन नंबर 21 आंसर आपको अटेम्प्ट करके बताना है कि इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा कौन सा हो जाएगा। ये आपका बहुत आसान सा क्वेश्चन है, B option right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक ध्वज को प्रथम बार फहराया गया था? तो ये कब फहराया गया था इसकी बात की जा रही है, 1916 बर्लिन, 1920 एंटवर्प, 1896 एथेंस या फिर 1924 पेरिस में। कौन से ओलंपिक में ध्वज को फहराया गया था प्रथम बार? बोलिए। Nine six two one eight one nine two zero nine. जो भी अभ्यर्थी पेड ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं, डेली मॉक टेस्ट ग्रुप में प्राप्त करना चाहते हैं, प्रैक्टिस सेट जो प्रोवाइड किया था वो प्राप्त करना चाहते हैं, क्वेश्चन जो दिए जाते हैं वो प्राप्त करना चाहते हैं, तो इसी नंबर पर आप लोग फाइव हंड्रेड रुपीज का पेमेंट कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके तुरंत ग्रुप से जुड़ सकते हो। और बहुत ही बेहतरीन तरीके से Physical education से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किया था उनकी आप तैयारी कंप्लीट कर सकते हैं। और साथ में अगर नए स्टूडेंट हैं तो आप टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चन की पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, Physical education से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज आपको चैनल पर प्रोवाइड की जाती है। 1896 एथेंस से रिलेट करता है, C option right answer. Next question पे मूव करते हैं। आधुनिक ओलंपिक खेलों में मशाल रिले को किस ओलंपिक में शामिल किया गया? इसको कौन से ओलंपिक में शामिल किया गया? 1928 एम्स्टर्डम में शामिल किया गया, 1936 बर्लिन में शामिल किया गया, 1948 लंदन या फिर 1924 पेरिस में। बताइए। क्वेश्चन नंबर है 23, आंसर यहां पे कौन सा होगा? 23 हो जाएगा 1936 बर्लिन, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक पदक का व्यास होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट नया क्वेश्चन यूपी tgt के लिए, 66 mm, 64, 60 या फिर 68, बोलिए।
C is the right answer. Next question पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, ओलंपिक पदक पदक जो होता है उसमें कितने प्रतिशत रजत होता है? जो परसेंटेज होता है इसका कितना होता है? 95.5% होता है, 90.6% होता है, 92.5% या फिर 94.8%। 25 बताइए। आपकी मेहनत ही आपकी सफलता निर्धारित करती है, इसलिए कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा। 25 राइट आंसर हो जाएगा 92.5% C option right answer. Next question पे मूव करते हैं। किस भारतीय को एशियाई खेलों के आयोजन के लिए ओलंपिक ऑर्डर का स्वर्ण पदक दिया गया? किस भारतीय को दिया गया ये? मिल्खा सिंह, राजीव गांधी, सुरेश कलमाड़ी या फिर इंदिरा गांधी? 26 थोड़ा सा नया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये डी ऑप्शन से रिलेट करते आएगा, D option right answer. Next question पर मूव करते हैं। किसी देश के राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के खेलों के क्षेत्र में अच्छा काम करने पर आईओसी द्वारा कौन सी ट्रॉफी दी जाती है? बताइए। कुबर्टिन ट्रॉफी दी जाती है, मोहम्मद तोहरे ट्रॉफी दी जाती है, अल्बर्टा बोनाकोसा ट्रॉफी या फिर टोक्यो ट्रॉफी। 27 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं physical education by pankaj sir. जो भी वीडियो Physical education से रिलेटेड आप देखना चाहते हैं वहां से आप देख सकते हैं। एलटी ग्रेड के लिए पेपर वन से रिलेटेड भी आपकी सीरीज शुरू की जा रही, वो भी आप क्वेश्चंस वहां पे देख सकते हैं। इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन से रिलेट करेगा क्या? बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, C option right answer. Next question पे मूव करते हैं। किस ओलंपिक में महिलाओं ने प्रथम बार भाग लिया था? कौन से ओलंपिक में महिलाओं ने प्रथम बार भाग लिया था? अठारह सौ छियानवे एथेंस, 1900 पेरिस, 1904 सेंट लुइस या फिर 1908 लंदन? बताइए। ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक प्रतीक चिन्ह में पांच छल्ले किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? और जब भी आप तैयारी कीजिए, अगर फ्रेंड्स के बीच में तैयारी करते हैं तो अगर आप 100 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपस में कंपटीशन अवश्य होना चाहिए। जब कंपटीशन होगा और एक एक मार्क्स जब आप आगे पीछे होते हैं या पॉइंटों में आगे पीछे होते हैं तभी आपका सिलेक्शन निर्धारित होता है। इसलिए एक दूसरे से बढ़ने के लिए आप तैयारी जब भी कीजिए कंपटीशन अवश्य रखिएगा, और जब कंपटीशन में वही आगे निकलेगा जो सही तरीके से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेगा और जिसके मैक्सिमम मार्क्स होंगे। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो पढ़ने में बहुत तेज होते हैं लेकिन एग्जाम हॉल में उनके क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं, वो ओवर कॉन्फिडेंस में गलत हो जाते हैं।
लेकिन इस बार के एग्जाम में आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चंस आप पढ़िए, उसके बाद चारों ऑप्शन देखिए, और चारों ऑप्शन जब आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी जो है वो बेहतरीन तरीके से की हुई है, तो आपका आंसर जरूर सही होगा और आपका सिलेक्शन निश्चित तौर पर होगा। 29 बी ऑप्शन महाद्वीप से रिलेट करता है, आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 30 नंबर का है, निम्न में से किस ओलंपिक खेल में मेजर ध्यानचंद स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम के कप्तान थे? 1956 मेलबर्न, 1948 लंदन, 1936 बर्लिन या फिर 1928 Amsterdam. Question number 30 right answer आपको अटेम्प्ट करके बताना है कि किस ऑप्शन से रिलेट करेगा, कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, ए बी सी या फिर डी ऑप्शन। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, सी ऑप्शन हो जाएगा कि 1936 से रिलेट करता है, C the right answer. Next है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? बताइए, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको प्रदान किया जाता है? संस्थान को प्रदान किया जाता है, खिलाड़ी या फिर निर्णायक या फिर प्रशिक्षक को? 31 यह प्रशिक्षक को प्राप्त होता है पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार दिव्यांग खिलाड़ी को प्रथम बार कब दिया गया? 1961 में दिया गया, 1974, 1985 या फिर सन 2007 में यह प्रदान किया गया। दिव्यांग खिलाड़ी, जो दिव्यांग खिलाड़ी होते हैं उनको यह पुरस्कार कब दिया गया था? 1974 में प्रदान किया गया था। बी ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। ए ऑप्शन भी बहुत से स्टूडेंट ने अटेम्प्ट किया होगा, ए ऑप्शन रॉन्ग आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने अर्जुन पुरस्कार तथा द्रोणाचार्य पुरस्कार दोनों प्राप्त नहीं किए हैं? किसने दोनों प्राप्त नहीं किए हैं? सैयद नईमुद्दीन, ए रमन्ना राव, एम श्याम सुंदर राव या फिर मिल्खा सिंह। 33 कौन सा ऑप्शन होगा यहां पे? डी ऑप्शन हो जाएगा, मिल्खा सिंह से रिलेट करता है, D is the right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एल गुप्ता ट्रॉफी का संबंध है, जो बी एल गुप्ता ट्रॉफी है इसका जो संबंध है वो किससे है? अंतर विश्वविद्यालय चैंपियनशिप से है, अंतर विद्यालय चैंपियनशिप, राष्ट्रीय चैंपियनशिप या फिर South Asian Games. B L Gupta trophy का संबंध तो ये अंतर विश्वविद्यालय चैंपियनशिप से रिलेट करती है। Most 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 important question है। क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट लीजिएगा, अगर एग्जाम में आता है तो 4 नंबर आपके कंफर्म हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी, स्टार्टिंग हुई थी, कब हुई थी? 1951 में हुई थी, 1985, 1961 या फिर 1984? बोलिए।
डेली मॉक टेस्ट आपको ग्रुप में प्रोवाइड किया जाता है। अगर बाय the way busy होंगे सर या फिर तबीयत खराब होगी तब भी आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, भले ही रिपीट किए जाएं। क्वेश्चंस रिपीट किए जा रहे हैं तब भी आपका ही फायदा है, क्योंकि आप उन क्वेश्चंस को एक बार कंप्लीट कर चुके हैं, जो गलती हुई दूसरे टेस्ट में वो गलती नहीं होनी चाहिए। इस क्वेश्चन का आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा 1961 सी उत्तर राइट आंसर, मोस्ट इंपॉर्टेंट आसान सा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। प्रथम बार किस वर्ष 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया? बताना है उन्नीस सौ पंचानबे में मनाया गया, उन्नीस सौ इक्यानबे, दो हजार चार या फिर उन्नीस सौ चौरासी में मनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 36 राइट आंसर आपका कौन सा हो जाता है? बिल्कुल आंसर होगा आपका A, 1995 A is the right answer. Next question पर मूव करते हैं। एशियाई खेलों का उद्देश्य क्या है? जो एशियाई खेल हैं इनका उद्देश्य क्या है? हमेशा आगे की ओर। क्वेश्चन एग्जाम में आया था सन 2021 यूपी tgt 7-8 अगस्त को। शांति और प्रगति, आपसी सद्भावना तेज और ऊंचा। क्वेश्चन नंबर 37 आपका आंसर हो जाएगा A option, A is the right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल पुरस्कारों के लिए नाम किसके द्वारा आमंत्रित किए जाते हैं? ये नाम किसके द्वारा आमंत्रित किए जाते हैं? एनजीओ के द्वारा, भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा, भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा या फिर राष्ट्रीय खेल प्रसंगों व युवा मामले व खेल मंत्रालय। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आपको बुक्स में दिया जाता है। इसका आंसर ऑप्शन जो चार दिए हैं उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा डी ऑप्शन, डी उत्तर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किस वर्ष में प्रारंभ हुआ? बताना है आपको इसका आंसर। बिल्कुल जो भी अभ्यर्थी ज्वाइन होना चाहते हैं फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके तुरंत ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। और 125 क्वेश्चन आपके एग्जाम में यूपी tgt में पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन 4 नंबर का होगा, 500 का पूर्णांक होगा। 500 में से आपको मैक्सिमम मार्क्स गेन करने हैं, तभी आपका सिलेक्शन सुनिश्चित होगा। और जो भी अभ्यर्थी मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, एमपी टेट Physical education के लिए अप्लाई किए हुए हैं, वो भी मेहनत करते रहें, सफलता तभी प्राप्त होगी जब आप मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स गेन करते हैं। C option right answer. Next question है, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी किसे प्रदान की जाती है? ये ट्रॉफी किसको प्रदान की जाती है? राज्य खिलाड़ी, प्रशिक्षक या फिर विश्वविद्यालय को?
ये ट्रॉफी विश्वविद्यालय को प्रदान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 41, किस दिव्यांग को अर्जुन पुरस्कार प्रथम बार दिया गया? कौन सा दिव्यांग है जिसको अर्जुन पुरस्कार फर्स्ट टाइम दिया गया? अंजन भट्टाचार्य, दीपा मलिक, सतीश कुमार, देवेंद्र झांझड़िया। बताइए किस दिव्यांग को अर्जुन पुरस्कार प्रथम बार प्रदान किया गया? तो यह प्रदान किया गया था अंजन भट्टाचार्य, यानी कि ए ऑप्शन से रिलेट करता है आंसर ए उत्तर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार का प्रारंभ कब किया गया? जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है इसकी स्टार्टिंग जो हुई थी कब हुई थी? 1961 में हुई थी, 1985, 1991 या फिर सन 2000? बोलिए। द्रोणाचार्य पुरस्कार का प्रारंभ हुआ था 1985 में। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, B is the correct answer. Next question is the 43 number, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। आंसर आप लोग को बताना है कि इसकी जो पुरस्कार राशि है द्रोणाचार्य पुरस्कार के अंतर्गत प्रशिक्षक लाइफ टाइम को जो कितनी राशि दी जाती है, ये आपको कमेंट के माध्यम से बताना है। क्वेश्चन नंबर 43 का answer A option, B option, C option या फिर डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी का जो प्रारंभ हुआ था ये कौन से वर्ष से इसके स्टार्टिंग हुई थी, बताइए। क्वेश्चन नंबर 44, 1956-57 से, उन्नीस सौ तिरपन चौवन, उन्नीस सौ साठ इकसठ, उन्नीस सौ चौरासी पचासी। क्वेश्चन नंबर 44 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन 1956-57 से इसकी राइट आंसर हो जाएगा, ए उत्तर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी में विजेता विश्वविद्यालय को कितने रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है? ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर। जो भी अभ्यर्थी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं इसी नंबर पर। किसी भी स्टेट, यूपी के किसी भी जिले से बिलोंग करते हो या फिर किसी स्टेट से बिलोंग करते हो भारत के, आप लोग डायरेक्ट इसी नंबर पर 500 रुपीज का पेमेंट करके तुरंत ग्रुप से जुड़ सकते हैं। B option right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है खेल के क्षेत्र में विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार विश्व स्तर पर कौन सा है? विश्व स्तर की बात की जा रही है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, ग्रैंड स्लैम ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार।
क्वेश्चन बताइएगा 46 ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार से रिलेट करेगा, C option right answer. Next question दिया हुआ है 47 मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किस विभाग द्वारा दिया जाता है? बताइएगा कौन से विभाग के द्वारा यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है? मानव संसाधन विभाग, खेल परिषद, भारतीय ओलंपिक संघ, युवा मामले एवं खेल विभाग। क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है, ये भी क्वेश्चन आपको बुक्स में अलग अलग मिलता है। D option right answer. Next question पे मूव करते हैं। जीवन पर्यंत उपलब्धियों के लिए दिया जाने वाला ध्यानचंद पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? जो ध्यानचंद पुरस्कार ये कब प्रारंभ हुआ था? 1999 में प्रारंभ हुआ था। सन 2001, 2002, 2004 में प्रारंभ हुआ। 48 आंसर हो जाता है यहां पे सन 2002 में प्रारंभ हुआ था। C is the right answer. Next question पे मूव करते हैं। के के बिरला खेल पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? जो के के बिरला खेल पुरस्कार है ये कब से प्रदान किया जा रहा है? 1981 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1995, 1996 या फिर 1991 बताइए। 49 का जो राइट आंसर होगा किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? Target classes with Harish sir search कीजिएगा, प्लेलिस्ट में जाइएगा और वहां पे आप Physical education से रिलेटेड बहुत ही जबरदस्त वीडियोस का लिंक प्राप्त कर सकते हैं। जो भी अभ्यर्थी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं ग्रुप भी ज्वाइन करके अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं। बस मेहनत आप सभी को करनी है, चाहे आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो या फिर आप किसी कोचिंग से जुड़कर तैयारी कर रहे हो या फिर आप फेस टू फेस मोड पे कोचिंग करके तैयारी कर रहे हो या फिर ऑनलाइन तैयारी कर रहे हो। मेहनत तभी आपकी कारगर सिद्ध होगी जब आप अच्छे से तैयारी करते हैं और सफलता प्राप्त कर लेते हैं। जब सफलता आपको प्राप्त हो जाती है तो आपको खुद से लगता है कि हाँ कितनी मेहनत आपने की और किस तरीके से आपने ये सफलता प्राप्त की है। Question number 49 second and last question है। डी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? 1991 से रिलेट करता है, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय बैडमिंटन फेडरेशन द्वारा दिया जाने वाला एडी चुंग पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? उन्नीस सौ बानबे, उन्नीस सौ पंचानबे, उन्नीस सौ अट्ठानबे या फिर उन्नीस सौ सत्तानबे से बताइए। तो ये पुरस्कार जो प्रदान किया जा रहा है सी ऑप्शन उन्नीस सौ अट्ठानबे से सी इसका राइट आंसर। तो ये थे आज के कुछ most important top 50 question. Video पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मोस्ट से most important question physical education से रिलेटेड आपको चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसी नंबर पर आप लोग जुड़ सकते हैं पेमेंट करके फाइव हंड्रेड रुपीज़ का फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके तुरंत ज्वाइन हो सकते हो। तो नए वीडियो में मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, आपको एग्जाम में सफलता अवश्य प्राप्त होगी।